नमस्कार, हिमाचल बुलेटिन में आपका स्वागत है। कोरोना के खिलाफ जीतेंगे हम ये लड़ाई, टीका लगाने में ही है सबकी भलाई। 18 वर्ष से अधिक आयु के व्यक्ति टीकाकरण के लिए पंजीकरण करवाएँ। पंजीकरण के लिए www.cowin.gov.in अथवा self registration.cowin.gov.in पर लॉगिन कर अपना मोबाइल नंबर दर्ज करें। मोबाइल पर प्राप्त ओटीपी नंबर दर्ज करें और सत्यापित करें। फॉर्म के अनुसार विवरण भरें और स्वयं को पंजीकृत करें। टीकाकरण के उपरांत भी तीन बहुमूल्य नियम अवश्य अपनाएँ। हमेशा मास्क पहनें, अपने हाथ साबुन और पानी से नियमित तौर पर अच्छी तरह धोएँ और दूसरों से उचित दूरी बनाकर रखें। अब पेश है आज के समाचार। केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री श्री नितिन गडकरी ने मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर की उपस्थिति में आज कुल्लू जिला के मनाली से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से हिमाचल प्रदेश के लिए 6155 करोड़ रुपए की सड़क परियोजनाओं के लोकार्पण किए व आधारशिलाएँ रखी। केंद्रीय मंत्री ने 1303 करोड़ रुपए की लागत से निर्मित उनतालीस दशमलव चौदह किलोमीटर लंबे एनएच 22 के परवाणु सोलन सेक्शन के फोर लेन का लोकार्पण किया। उन्होंने 1323 करोड़ रुपए की लागत से कांगड़ा बाईपास भंगबार सेक्शन के फोर लेन के निर्माण, दो करोड़ रुपए की लागत से किरतपुर नेर चौक के फोर लेन के निर्माण, दो सौ तिहत्तर करोड़ रुपए की लागत से पांवटा साहिब हेवना के फोर लेन व टू लेन के निर्माण कार्य की आधारशिलाएँ रखी। श्री नितिन गडकरी ने 243 करोड़ रुपए की लागत से हेवना आशियारी के टू लेन के निर्माण, 346 करोड़ रुपए की लागत से आशियारी श्री क्यारी सेक्शन के टू लेन व इंटरमीडिएट लेन के निर्माण की आधारशिलाएँ रखी। उन्होंने तीन सौ उनचास करोड़ रुपए की लागत से श्री क्यारी गुम्मा सेक्शन के इंटरमीडिएट लेन के उन्नयन, 126 करोड़ रुपए की लागत से गुम्मा फेडिज सेक्शन के इंटरमीडिएट लेन के उन्नयन और चौरानवे करोड़ रुपए की लागत से निर्मित की जाने वाली पांवटा राजबन शिलाई मिनस हाटकोटी सड़क के टू लेन निर्माण कार्य की आधारशिलाएँ रखी। इस अवसर पर श्री नितिन गडकरी ने कहा कि हिमाचल प्रदेश को इस वर्ष 15,000 करोड़ रुपए की सड़क परियोजनाएँ प्रदान की जाएँगी। उन्होंने कहा कि 40 किलोमीटर लंबी लेफ्ट बैंक मनाली सड़क की विस्तृत परियोजना रिपोर्ट अतिशीघ्र तैयार कर ली जाएगी। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार परिवहन के वैकल्पिक साधनों जैसे केबल कार इत्यादि के निर्माण के अलावा राज्य में सड़क संपर्क को सुदृढ़ करने के लिए राज्य सरकार को हर संभव सहायता प्रदान करेगी। श्री नितिन गडकरी ने कहा,
ये बात सही है कि हिमाचल ये देवभूमि है और ये देवभूमि इतनी सुंदर है कि वर्ल्ड में अगर इसकी तुलना की जाए तो स्विट्जरलैंड के साथ लोग करते हैं।
और मैं ये मानता हूं कि कहीं तो स्विट्जरलैंड से भी अच्छी है। हिमाचल प्रदेश को अगर धनवान बनाना है, यहाँ के लोगों को समृद्ध संपन्न बनाना है, तो जो बात का जिक्र जयराम जी ने किया, सड़क सड़क सड़क, ये एक ही शब्द है जो हिमाचल की पूरी तरह भवित्य भविष्य और भवितव्य को बदल सकती है। और इसलिए टूरिस्ट क्या चाहते हैं? टूरिस्ट अच्छी जगह रहने के लिए चाहते हैं, होटल, रेस्टोरेंट्स, रिसोर्ट चाहते हैं, रोड चाहते हैं। चंडीगढ़ से कुल्लू आने के लिए भले आज नौ घंटा लग रहा होगा, और आज मैं यहाँ खड़ा हूं, आज से दो साल के अंदर मैं आपको वचन देता हूं कि चंडीगढ़ से नहीं तो दिल्ली से कुल्लू में मैं सात घंटे में आपको पहुंचा दूंगा। अभी मुझे प्रधानमंत्री जी ने rope way, cable car, funicular railway, light rail transport, इसके बारे में पब्लिक ट्रांसपोर्ट और इलेक्ट्रिसिटी, इसकी जिम्मेदारी भी अब मेरे हमारे डिपार्टमेंट में दी है। और मैं आने वाले समय में इसमें कम से कम हम लोग दो लाख करोड़ रुपए खर्चा करके पूरे देश में rope way, cable car, funicular railway की अनेक योजनाएं तैयार कर रहे हैं। मैं आपको एक रिक्वेस्ट करूंगा कि ये जैसे मेरे मन में ये आइडिया, इसका एक अध्ययन करना होगा, क्योंकि अध्ययन किए बिना उसका इन्फ्रेंस निकलना उचित नहीं होगा। तो एक इंटरनेशनल कंसल्टेंट से मुझे लगा कि ये रोड से आने के बजाय ये पहाड़ों के ऊपर से एक पहाड़ दूसरे पहाड़ को अगर जोड़ दिया और रोप वे और केबल कार का नेटवर्क खड़ा किया तो ये नीचे से घूमकर धीरे धीरे फुक फुक के इतना समय, अभी आज ही मैंने देखा कि अटल टनल में पंद्रह मिनट में अंदर गए, तो मुझे उसने कहा कि चार घंटे बच गए। तो ये ऊपर के ऊपर पंद्रह बीस मिनट में जाएगा और इसकी टेक्नोलॉजी अभी हमने लाई है। केवल आपको दो काम करना है, आप आपके लेवल पर जितने रोपवे आपकी केबल कार जितना बनाने का है उतने मुझे केवल आप एक फॉरेस्ट एनवायरनमेंट क्लियरेंस और राइट ऑफ वे, ये दो बातें आप क्लियर करिए। तीसरा, मैं बीओटी और पीपीपी का जन्मदाता हूं। इस देश का पीपीपी प्रोजेक्ट पहला मैंने किया था और मैं आपको बता रहा हूं, ये सिंपल बात है कि आपके पास हाइड्रो पावर खूब है और बहुत ज्यादा वो तो सौ मेगावाट लगेगा, ज्यादा नहीं लगता। तो जैसे पिछड़े हुए क्षेत्र में इंडस्ट्री खोलने के लिए हम लोग इंडस्ट्री को एक कंसेशन देते हैं, टैक्स एग्जम्पशन देते हैं, तो आप एक पॉलिसी स्टेट लेवल पर करिए कि जो भी व्यक्ति यहाँ rope way, cable car, funicular railway करेगा उसको राइट ऑफ वे हम करके देंगे, एनवायरमेंट फॉरेस्ट क्लियरेंस करके देंगे, उसके स्टेशंस होंगे, उसमें रेस्टोरेंट्स होंगे जैसे यूरोप में है, वो टिटलस वगैरह जैसे है, वो करने की अनुमति देंगे और उसको बिजली दस साल के लिए मुफ्त देंगे। यहाँ के हजारों युवकों को रोजगार मिले, और जयराम जी के नेतृत्व में भारत सरकार की पूरे सहयोग के साथ, मोदी जी के नेतृत्व में हम पूरी तरह आपके साथ खड़े हैं। और आप हिमाचल प्रदेश को वर्ल्ड का एक सुंदर, स्वस्थ और देव प्रदेश है ही है, और देव प्रदेश में देव ही रहते हैं। <laughs> तो ऐसी देव दुर्लभ जनता जहाँ है, इस प्रदेश को इकोनॉमी के दृष्टि से भी, रोजगार के दृष्टि से भी आप समृद्ध संपन्न बनाइए। मैं एमएसएमई का मंत्री हूँ, हैंडलूम, हैंडीक्राफ्ट, ये जितनी चीजें आप कर रही है, इसके क्लस्टर्स की योजना तैयार करिए, मेरे पास भेजिए, मैं सब योजना मंजूर कर दूंगा।
मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर ने कहा कि पहाड़ी राज्य होने के कारण सड़कें प्रदेश में यातायात का एकमात्र साधन है, इसलिए सड़क संपर्क सुदृढ़ बनाना राजनीतिक नेतृत्व और आम जनता का महत्वपूर्ण मुद्दा है। उन्होंने केंद्रीय मंत्री से मनाली शहर के लिए लेफ्ट बैंक सड़क की डबल लेनिंग और भूबो जोत टनल के निर्माण का आग्रह किया। मुख्यमंत्री ने कहा,
हमारे लिए सौभाग्य की बात है कि आज आदरणीय नितिन गडकरी जी हमारे बीच में, जहां मनाली पहुंच करके देवभूमि हिमाचल प्रदेश में हिमाचल के विकास को और गति देने के लिए और ख़ास तौर से उस काम के लिए जिसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत हिमाचल के लोग महसूस करते हैं। और वो बात मैं अगर मैं जिसका मैं जिक्र कर रहा हूँ, वो मैं सड़कों का जिक्र, कि पहाड़ चढ़ते उतरते आदमी का जीवन समाप्त हो जाता है, लेकिन पीठ का बोझ नहीं उतर पाता था। पर ऐसी परिस्थिति में आपने हिमाचल प्रदेश के लिए आज समय निकाल करके जो प्रोजेक्ट्स जिनको शुरू करना है और उसके साथ एक प्रोजेक्ट का विधिवत उद्घाटन जो आपने हिमाचल प्रदेश के लिए अपना आशीर्वाद दिया, उसके लिए मैं हिमाचल प्रदेश देवभूमि की समस्त जनता की ओर से, हिमाचल प्रदेश की सरकार की ओर से हृदय से आभार व्यक्त करता हूँ। आज हिमाचल प्रदेश पूर्ण राजत्व के 50 वर्ष पूर्ण पूर्ण कर चुका है, लेकिन फिर भी उसके बावजूद आज भी अगर हिमाचल प्रदेश के दुर्गम इलाकों में अगर हम जब जाते हैं तो वहां भी लोगों से एक ही शब्द सुनने को मिलता है, तुम्हारी मांग क्या है? तो कहते हैं सड़क, सड़क और सड़क। ये परिस्थिति आज भी है। हालांकि हिमाचल प्रदेश ने बहुत तरक्की की है। आज हमारे हिमाचल प्रदेश में सड़कों के निर्माण का, सड़कों की, की अगर लंबाई का अगर हम जिक्र करें तो हम लगभग चालीस हजार किलोमीटर के लगभग पहुंच चुके हैं। ये बहुत बड़ा आंकड़ा है छोटे प्रदेश के लिए। आज मुझे इस बात की प्रसन्नता है कि हिमाचल प्रदेश की छत्तीस सौ पंद्रह पंचायतों में से लगभग 40 कर पंचायतें ऐसी रह जाती हैं जो हमारी सड़क के, सड़क से जोड़ने को रह गई। और वो 40 पंचायतें भी मैं कह सकता हूँ कि आने वाले समय में बहुत जल्दी एक साल के अंदर हमारा लक्ष्य हमने निर्धारित किया है कि हिमाचल प्रदेश की कोई भी पंचायत ऐसी ना छूटे जहाँ पर सड़क की सुविधा नहीं। मुझे इस बात की भी प्रसन्नता है, ये मनाली जो है अटल बिहारी वाजपेयी जो हमारे पूर्व में प्रधानमंत्री जी श्रद्धेय अटल जी का ये बहुत दिल के करीब ये स्थान। देश भर के लिए आदरणीय प्रधानमंत्री जब अटल बिहारी वाजपेयी थे, जब उन्होंने शुरुआत की प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना की, वही एक वजह थी जिसके कारण हिमाचल प्रदेश के गाँव के गाँव सड़क से जुड़ गए। अगर ये योजना शायद नहीं होती, आज भी हिमाचल प्रदेश के लोगों का पीठ का बोझ हम नहीं उतार पाते, क्योंकि प्रदेश के हमारे सीमित साधन होते हैं और सीमित साधनों के माध्यम से संभव नहीं हो पाता है। जब से पूरे देश के लिए इस योजना की शुरुआत हुई प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना की, हिमाचल प्रदेश में सड़कों का निर्माण को एक गति मिली और ग्रामीण क्षेत्र के लोगों का पीठ अगर सही मायने में उतारने में अगर हम सफल हुए तो प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना का सबसे बड़ा योगदान उसमें रहा है।
इस अवसर पर केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग राज्य मंत्री जनरल श्री वी के सिंह और केंद्रीय वित्त एवं कॉरपोरेट मामले राज्य मंत्री श्री अनुराग सिंह ठाकुर ने भी संबोधित किया। केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्यम मंत्री श्री नितिन गडकरी ने आज मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर के साथ अटल टनल रोहतांग का दौरा किया। केंद्रीय मंत्री और मुख्यमंत्री का लाहौल स्थित उत्तरी छोर में जिला लाहौल स्पीति के लोगों ने पारंपरिक तरीके से भव्य स्वागत किया। केंद्रीय मंत्री ने टनल के दक्षिण छोर में मीडिया के साथ बातचीत करते हुए इस टनल के निर्माण के लिए सीमा सड़क संगठन के प्रयासों की सराहना की। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार द्वारा हिमाचल प्रदेश में 19 सुरंगों का निर्माण किया जा रहा है, जिनमें आठ सुरंगों का निर्माण कार्य प्रगति पर है। मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर द्वारा गत 21 जून 2021 को 18 से 44 वर्ष आयु वर्ग के लाभार्थियों के लिए शुरू किए गए कोविड 19 टीकाकरण महाअभियान के उपरांत इस आयु वर्ग के लोगों में टीकाकरण के प्रति भारी उत्साह है। इसे देखते हुए राज्य सरकार ने पूर्व निर्धारित टीकाकरण नीति में बदलाव करते हुए 25 व 26 जून 2021 को भी 18 से 44 वर्ष के आयु वर्ग के लिए टीकाकरण सत्र आयोजित करने का निर्णय लिया है। इससे पूर्व शुक्रवार और शनिवार के दिन प्राथमिकता समूहों वाले लाभार्थियों 45 वर्ष से अधिक आयु वर्ग के लोगों को टीके की पहली व दूसरी खुराक लगाने के लिए आरक्षित रखा गया था। जनजातीय दुर्गम और ग्रामीण क्षेत्रों में दोनों श्रेणियों के लिए ऑनसाइट पंजीकरण की सुविधा के साथ टीकाकरण सत्र आयोजित किए जाएँगे।
स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग द्वारा दोपहर दो बजे जारी बुलेटिन के अनुसार प्रदेश में कोरोना संक्रमण की जांच के लिए आज दो लोगों के सैंपल लिए गए, जिनमें से 290 लोगों की रिपोर्ट नेगेटिव पाई गई है, जबकि 2545 लोगों की रिपोर्ट आना बाकी है। अभी तक तेईस लाख बावन हजार दो सौ निन्यानवे लोगों की जांच की जा चुकी है, जिनमें से इक्कीस लाख अड़तालीस हजार पाँच सौ तिहत्तर सैंपल की जांच नेगेटिव पाई गई है। प्रदेश में कुल दो लाख एक हजार चौवन लोगों में कोरोना वायरस के संक्रमण की पुष्टि हुई है, जिनमें से एक लाख पचानवे हजार पाँच सौ अट्ठानवे लोग इस बीमारी से ठीक हो चुके हैं और एक हजार नौ सौ इक्यासी व्यक्ति उपचाराधीन हैं। हिमाचल बुलेटिन देखने के लिए सब्सक्राइब करें YouTube channel DPR Himachal, follow करें Twitter at DPR HP, like करें Facebook page information and public relations department Himachal Pradesh, visit करें वेबसाइट www.himachalpr.gov.in। इस अंक में इतना ही, कल फिर होगी मुलाकात, दीजिए इजाजत, नमस्कार।